Pradhanmantri ujjwala Yojana प्रस्तावना। आज हमारे देश में कई योजनाएं हैं। 2009 और 2010 की गरीबी आंकड़े कहते हैं कि पिछले पाँच साल के दौरान भारत में गरीबी सैंतीस पॉइंट दो फीसदी पर आ गई है। परंतु क्या सच में हमारे देश में गरीबी के कुछ आंकड़े ही कम होने से गरीबी खत्म हो जाती है? नहीं, ऐसा नहीं है। आज भी हमारे देश में इतनी गरीबी है कि गरीब व्यक्ति को अपने घर पर दो वक्त की रोटी के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। ना तो वो धूप देखता है, ना वह बारिश देखता है। वो भी बस घर का चूल्हा जलाने के लिए उसे जंगल में जाना पड़ता है, उसे लकड़ी काटनी पड़ती है, उसे इकट्ठा करता है। उनके सामने बहुत मुश्किलें होती है, पर वह अपने घर का चूल्हा जलाने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने उनकी इसी मेहनत को कम करने के लिए उनके लिए एक योजना बनाई है, जिसे Pradhanmantri ujjwala Yojana P M U Y के नाम दिया गया है, जिससे वह अपने घर का चूल्हा आसानी से जला सके और अपने घर में आसानी से खाना खा सके। यह उन गरीब लोगों के लिए है जिनके पास गैस कनेक्शन की सुविधा नहीं होती है। ujjwala Yojana कब प्रारंभ हुई? मजदूर दिवस के रूप में एक मई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उत्तर प्रदेश के बलिया जिले से Pradhanmantri ujjwala Yojana का प्रारंभ किया। इस योजना के अंतर्गत पाँच करोड़ लोग जो गरीबी रेखा से नीचे आते हैं, उन परिवारों को मुफ्त में एलपीजी का कनेक्शन दिया जाएगा। प्रधानमंत्री जी की योजना सरकारी और बहुत ही उपयोगी योजना है जो गरीब लोगों के लिए है। इस योजना को पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के अंतर्गत चलाया जा रहा है। इस योजना के लिए आठ हज़ार करोड़ का बजट रखा गया है, जो कि 2019 तक पूरा करने की योजना थी, जिसके तहत सभी गरीबी रेखा के नीचे आने वाले व्यक्तियों के पास गैस कनेक्शन उपलब्ध करवाना है। ujjwala Yojana का मुख्य उद्देश्य है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य पूरे भारत को स्वच्छ बनाना है और स्वच्छ भारत अभियान की मुहिम को हमारे दैनिक जीवन में लाना है। कुछ हद तक पेड़ पौधे को कटने से बचा सकते हैं, एलपीजी द्वारा अपनी ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं। हमारे भारत में अधिकतर ग्रामीण अभी भी अशुद्ध जीवाश्म ईंधन का प्रयोग करते हैं, जिससे हमारे चारों तरफ का वातावरण भी अशुद्ध हवा से प्रदूषित होता है और साथ ही उन महिलाओं के लिए भी है जो इसका प्रयोग करके बीमार होती हैं। इससे महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा मिलेगा, जिससे वह स्वस्थ रहे। इसके मुख्य उद्देश्य हैं जैसे जीवाश्म ईंधन के प्रयोग से होने वाले प्रदूषण को रोकना, अशुद्ध ईंधन का प्रयोग करने से होने वाली मौतों, घर के अंदर इन अशुद्ध ईंधन का हवा के रूप में बच्चों के स्वास्थ्य पर खराब असर होता है, जिससे कई बीमारियां होती है। उन्हें रोकने के लिए एलपीजी का प्रयोग करना, जीवाश्म ईंधन का प्रयोग करके खतरनाक बीमारियों से बचाव किया जा सकता है। और ख़ासकर ये योजना हमारे देश में उन महिलाओं के लिए है जो जीवाश्म ईंधन का प्रयोग करके घातक बीमारियों का शिकार होती है। इसका एक उद्देश्य और भी है कि इससे उस जीवाश्म का कम प्रयोग होगा जिससे वायु प्रदूषण होता है। सरकार का एक उद्देश्य ये भी है। ujjwala Yojana के लिए आवेदन कैसे करें? योजना का आवेदन के लिए कोई भी बीपीएल परिवार की महिला कर सकती है। इसके लिए केवाईसी फॉर्म भर के नज़दीकी एलपीजी केंद्र में जमा करा सकते हैं। आवेदन के लिए दो पेज का फॉर्म होता है और उसमें ज़रूरी दस्तावेजों की आवश्यकता होती है, जो सभी के पास आसानी से उपलब्ध होता है। और आवेदन करते समय महत्वपूर्ण बात यह होती है कि आपको बताना होता है कि आप 14.2 किलोग्राम का सिलेंडर लेना चाहते हैं या 5 किलोग्राम का सिलेंडर लेना चाहते हैं। यह बात ज़रूरी होती है। ujjwala Yojana के लिए कौन पात्र होता है? ujjwala Yojana के लिए निम्न वर्ग का होना ज़रूरी होता है, तभी पात्र घोषित होगा। सरकार का उद्देश्य गरीबी रेखा के नीचे आने वाले व्यक्ति इसके लिए मान्य होते हैं, ताकि कोई भी इसका गलत इस्तेमाल ना कर सके। इसके लिए निम्न कार्य किए जाते हैं। सभी दस्तावेजों को एसईसीसी द्वारा 2011 के डाटा के साथ मिलाया जाता है। आवेदन की उम्र 18 साल से अधिक होनी चाहिए। आवेदन के घर में कोई अन्य एलपीजी कनेक्शन नहीं होना चाहिए और यह केवल महिलाओं को ही दिया जाता है जो कि बीपीएल परिवार से संबंध रखती हो। यह योजना पुरुषों के लिए नहीं लागू होती है। बीपीएल और राशन कार्ड होना आवश्यक है और सभी जानकारी सत्य और ठीक होनी चाहिए। उपसंहार, हमारे देश में हमारी भारत सरकार ने बहुत सारी योजनाएं चलाई है जिससे गरीबी मध्यम वर्गीय लोगों को काफ़ी मदद मिली है। उसमें यह जो ujjwala Yojana है वो गरीबों के जीवन के लिए अति महत्वपूर्ण योगदान निभा रही है। आज प्रत्येक उन गरीब महिलाओं के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ जाती है जब वो इन योजनाओं का लाभ उठाती हैं। उज्ज्वला यानी उजाला करना, इस योजना से वह अपने घर में गैस सिलेंडर के रूप में ही नहीं बल्कि जीवन में भी एक प्रकार का उजाला लाकर अपना जीवन उज्जवल और स्वस्थ कर रही है। ये योजना सभी गरीबों के जीवन के लिए अशुद्ध हवा से शुद्ध हवा की ओर ले जाकर अपने आप को स्वस्थ रखना है। धन्यवाद। जय हिंद, जय।